इसका भी मेरे ख्याल हेक्सा वाला ही हाल है, अपने ही बोझ से दबी जा रही है गाड़ी, आलसी बना रही है लोगों को ऐसे।
तो फ्रेम में आप लोगों को ये ब्लैक ब्यूटी दिखाई दे रही होगी। गाड़ी कौन सी है ये तो आपको पता ही है, ये है फिएट की लीनिया और मात्र तीन साल हुए हैं इस गाड़ी को और ये गाड़ी as a used car Sandeep ji ने ली है। संदीप जी आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे। और संदीप जी से आज हम जानेंगे कि फिएट के जाने के बाद क्यों मन बनाया इस गाड़ी को लेने का, और इससे पहले इनके पास टियागो गाड़ी थी, उसका भी थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस ले लेंगे क्योंकि डीजल गाड़ी इनके पास थी।
वैसे इस ब्लैक ब्यूटी के नखरे बड़े होते हैं, आपको प्रॉपर साफ सफाई मेकअप करके रखना पड़ता है, ठीक है, नहीं तो बड़ी गंदी दिखाई देती है फिर ये।
और इस नखरे को झेलने के लिए इन्होंने लगभग इसमें जो है एक लाख रुपए एक्स्ट्रा खर्च कर दिया है ताकि ये खूबसूरत दिखाई दीजिए। तो संदीप जी, क्यों मन बनाया इस गाड़ी को लेने का और आपको डर नहीं लगा थोड़ा सा भी क्योंकि फिएट यहाँ से निकल चुकी है?
सर एक्चुअली ये ऑब्वियसली मेरी फर्स्ट used car है, इससे पहले मैंने used car नहीं चलाई और इससे पहले मैंने जितनी गाड़ियाँ रखी हैं सारी डीजल ही थी।
अच्छा।
तो टियागो भी डीजल थी, उससे पहले रिट्स भी डीजल थी।
हम्म
और मतलब मेरी जो रिक्वायरमेंट थी वो एक बड़ी गाड़ी की थी। मतलब मैं मार्केट में देख रहा था काफ़ी टाइम से, मेरा बजट भी ज़्यादा था, बट जैसे दिल्ली एन सी आर में ज़्यादातर used car का बिजनेस डीलर्स करते हैं तो उसमें एक जेन्युइन कार मिलना थोड़ा मतलब टफ होता है।
हम्म आज की कंडीशन में तो बहुत ज़्यादा हो गया।
मुझे ना तो कोई जेन्युइन एम पी वी, मतलब मेरे को तो एटलीस्ट कोई एम पी वी जेन्युइन इतनी लगी नहीं जितनी भी मैंने देखी है। मैं बहुत जगह गया था दिल्ली में और same was the case with sedans also.
हम्म
मैंने ऑल्टिस देखी थी, सियाज देखी थी, थोड़ी बहुत मुझे पसंद आई, बट उसके बाद मतलब थोड़ा लक था जो मुझे एक डीलर ने फ़ोन किया, मेरे को गुड़गांव बुलाया और ये गाड़ी दिखाई।
हम्म
ये मेरे को सियाज से काफ़ी सस्ती पड़ी, जैसे मतलब फोर ट्वेंटी फाइव की मुझे कार पड़ी है।
अच्छा। अच्छा।
तो सियाज जो मतलब मैंने इससे पहले almost I was about to finalize, तो वो सिक्स थर्टी सिक्स फोर्टी के आसपास मुझे पड़ रही थी, तो मेरे इसमें दो तीन लाख रुपए बच रहे थे।
हम्म अच्छा।
दूसरी बात यह है कि जैसे मैंने डीजल गाड़ियाँ इससे पहले भी रखी हैं, मेरा ये मानना है कि जो ऑथराइज सर्विस सेंटर्स होते हैं, जैसे मारुति का है या टाटा का है, मतलब मुझे कभी उनमें इतनी ना ऐसा नहीं लगा कि वो कोई बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कर रहे हैं।
हम्म अच्छा।
ठीक है, तो जैसे मतलब मैंने अपने प्रीवियस कार एक्सपीरियंस से यही सीखा है कि अगर आप हर हर मर्ज के लिए कोई मैकेनिक ढूंढ ले तो आपको बार बार आफ्टर मतलब ऑथराइज सर्विस सेंटर जाने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
मतलब कहने का मतलब ये है कि टाटा ने आपका डर निकाल दिया था कहीं ना कहीं, है ना?
ये चीज़ें हैं।
हाँ, ये बात तो सही है
बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इन्होंने टियागो डीजल ली थी, अमूमन कोई लेते नहीं है, लेकिन इनका रन इतना ज़्यादा था कि लगभग सवा लाख चला दी।
हाँ
जी।
हाँ।
तो इनसे उनका भी एक्सपीरियंस पूछेंगे और कितने की निकाली इन्होंने, फिर वो सारी चीज़ें। तो टियागो लेने का क्या रीज़न था, वो भी डीजल में सर?
सर टियागो लेने का बस यही रीज़न था कि उसकी एवरेज वगैरह मैंने सुना था बहुत अच्छी है, और क्योंकि मेरी रनिंग ज़्यादा है उस सम, और मैं एक्चुअली महाराष्ट्र साइड रहता हूँ,
हम्म
अच्छा।
महाराष्ट्र बेंगलोर में,
हम्म हम्म
हम्म
तो वहाँ सी एन जी का इतना मतलब अभी सीन नहीं है, अभी धीरे धीरे बढ़ रहा है, पर जब मैंने ली थी तब नहीं था।
हम्म हम्म
तो मेरा यही था कि मैं चाहे इसको सिटी में चलाऊँ या हाईवे में चलाऊँ, मतलब मेरा मेंटेनेंस पे इतना खर्चा ना हो और मेरे मुझे एवरेज अच्छी मिले। और टचवुड उस कार ने मेरा साथ बहुत दिया है।
हम्म ओके।
मे बी टाटा की सर्विस ने साथ इतना नहीं दिया, पर गाड़ी ने तो बहुत दिया।
अच्छा।
हम्म
और मतलब ऑब्वियसली जब मैंने ये कार ली थी तो मैंने उसको बेचने का मन नहीं बनाया था, बट मेरे को मतलब एक्चुअली मिल गया, कोई बायर मिल गया,
हम्म
हाँ हाँ।
हम्म
तो मुझे लगा मैं दो दो गाड़ियाँ क्या संभालूंगा, वो भी डीजल वाली,
हम्म
कितने कितने की ली थी आपने वो
एक निकल। मैंने सर पाँच अस्सी की ली थी वो, पाँच अस्सी ऑन रोड।
और कितने की निकाली आपने?
मैं मेरे को उसके दो चालीस मिल गए थे एक सवा लाख चलाने के बाद। और
क्या अच्छा प्राइस मिल गया आपको जो चाहते थे वो?
सर बिल्कुल, क्योंकि मैंने जब वो कार मतलब ऐसे ही दिखाई थी डीलर्स को कि इसके कितने मिलेंगे, मेरे को कोई बोलता था एक साठ एक सत्तर, और मैंने उसको भी मॉडिफाई करवा रखा था।
हम्म हम्म
उसके मैंने सस्पेंशन उठवाए हुए थे, उसमें भी अलॉयज़ लगवाए हुए थे, उसमें कस्टमाइज रूफ कैरियर लगवाया हुआ था कि भाई कहीं पे भी जाना हो, जैसे हस्बैंड वाइफ और बच्चा है, तो हमें सामान की कभी दिक्कत ना आए।
हम्म हम्म
तो साढ़े पाँच लाख के आसपास आपने उसमें लगाए, ठीक है। लगभग कितने की लिए ये?
चार पच्चीस, हाँ
साढ़े चार पच्चीस, साढ़े चार लाख। कौन सी बेहतर डील लगी आपको, used car वाली या नई गाड़ी लेना?
सर। अगर वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से देखूँ तो मुझे ये वाली डील अभी फ़िलहाल अच्छी लग रही है, क्योंकि ये एक तो कार बड़ी है, इसमें स्पेस है, इसमें बूट स्पेस है, ये टॉप मॉडल है, और साढ़े चार लाख रुपए में आपको क्रूज़ कंट्रोल मिलता है, इसमें है, इसमें रेन
हम्म हाँ हाँ
बिल्कुल सही,
सेंसिंग वाइपर हैं, इसमें ऑटोमेटिक हेडलैम्प हैं, इसमें सोलह इंच के पहिए हैं, ये कहाँ मिलते हैं साढ़े चार लाख में।
हम्म
तो मेरा तो मतलब ये मानना है कि वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से ये चीज़ अच्छी है। बाकी फिएट के जाने ना जाने से मुझे कोई इतना फ़र्क नहीं पड़ता, because उसके जो अंडर the bonnet running के जो कंपोनेंट्स हैं, जो स्पेयर पार्ट्स हैं, वो मिल जाते हैं
आराम से मिल जाते हैं ये तो।
आराम से। तो हाँ, मतलब जैसे मेरा जो सनवाइज़र था ये ख़राब था, तो मैंने ये लैंडमार्क जीप गुड़गांव में ऑर्डर डलवाया था इसका, तो वो
हम्म हम्म।
हम्म
उन्होंने अरेंज नहीं कर पाया, पर मैंने ninety nine R P M dot com से मंगवाया तो वो पैंतालीस दिन में आ गया।
बाहर मार्केट में यार, यहाँ पे करोल बाग टाइप की मार्केट में यहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं इनकी।
सर एक्चुअली पर ये कार फिएट है ना
नहीं है? हाँ।
हम्म
<laughs> इसकी चीज़ें मिल तो जाती हैं, लेकिन कोई आपको ऐसा मैकेनिक भी चाहिए जो इसकी चीज़ें लगा लगा भी सके।
हम्म
ओके।
तो इसका बेनिफिट भी यही है कि ये फिएट है, और इसका शायद ड्रॉबैक भी यही है कि ये फिएट है।
<laughs> तो दोस्तों कहने का भाई साहब का मतलब ये है कि अगर आप थोड़ी सी तलाश करते हैं सेकंड हैंड गाड़ी की इस टाइप की डील मिल जाती है तो हमेशा बेहतर होती है नई गाड़ी की बजाय।
<laughs>
तो लेने से पहले एक बार तलाश जरूर कर लिया करो।
एक बार मैं तेरे से पूछना चाहूँगा, चार पच्चीस में छत्तीस हज़ार चली हुई ली थी आपने, तेरे को ये डील कैसी लगी?
जी सर।
मेरे को ये डील रखने के हिसाब से ओके ओके लग रही है, मतलब कि अच्छी लग रही है, ओके ओके नहीं, लेकिन अगर मेरे को तुरंत ही निकालना पड़े तो फिर दिक्कत है।
हम्म
इन्होंने इसको लेकर के फिर खर्चा किया है इसके ऊपर,
बहुत दिक्कत है
हम्म
जो कि मुझे नहीं लगता इतने प्राइस दे के आएगी।
हम्म।
लेकिन तीस हजार चली हुई गाड़ी का क्या बिगड़ता है यार, वो आपको चला करके भी बताएंगे। वैसे
और जिन जिन ने ये गाड़ी चलाई है, कैसी चलती है ये गाड़ी, आप सभी को पता ही होगा। तो अभी आपने कितनी सर्विस करवा दी इसको खरीदने के बाद?
सर। मैं जब इस गाड़ी को लाया था तो गणेश चतुर्थी पे लाया था, बाईस अगस्त को। थोड़ा महाराष्ट्र के रहने वाले हैं, गणपति का मानते हैं।
अच्छा। हम्म, बिल्कुल।
तो मैंने आते जब घर आई थी गाड़ी तो पहले तो मेरे घर में थोड़ी प्रॉब्लम थी कि ब्लैक कलर की कार क्यों ले आए हो, क्योंकि मैंने सरप्राइज़ दिया था, ठीक है ना।
अच्छा। <laughs> हम्म,
तो फिर भी मेरी मदर को मैंने समझाया कि यार पूजा वूजा करो, अब गाड़ी आई है क्या है।
हाँ।
तो उन्होंने पूजा वूजा करी। फिर मैं इसको सबसे पहले तो मैंने इसके टायर चेंज करवाए, क्योंकि इसके टायर जो थे वो फर्स्ट सेट ही टायर थे और वो इसके जो थे वो घिसे हुए थे, मतलब उनमें ज़्यादा लाइफ नहीं थी।
हम्म हम्म।
तो टायर मैंने इसमें अपसाइज करवाए।
अच्छा।
इसमें मतलब जो टायर लगे हुए हैं वो स्कोडा ऑक्टेविया के ही टायर हैं, उसी के प्रोफाइल के टायर हैं।
अच्छा।
उसके बाद नेक्स्ट डे मैं इसको से मैंने सर्विस बुक करी थी, क्योंकि जो गुड़गांव वाला लैंडमार्क जीप है मेरे घर से बहुत दूर है और इनका ऐसा सच कोई पिकअप ड्रॉप है नहीं।
हम्म
तो अभी इस टाइम पे मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं इतनी दूर जाऊं, मतलब मुझे सेफ नहीं लगा। तो और जब सर्विस होकर गाड़ी आई मैंने चलाई तो उन्नीस बीस का ही फ़र्क था। मतलब एक्चुअली ये कार इतनी मेंटेनेंस फ्री मुझे लग रही है कि शायद मुझे नहीं लगता मुझे आगे सर्विस के या कोई ऐसे मुझे इश्यूज आएंगे।
हम्म।
कोई दिक्कत आएगी।
तो
लेने से पहले आपने ये इंश्योर करा कि ये गाड़ी जेन्युइन छत्तीस हज़ार किलोमीटर चली हुई है?
सर मैं जब इसे देखने गया था तो मैंने देखने के बाद पहले इसका बोनेट खोला था, मैंने ऑयल चेक करा था, बैटरी का पानी चेक करा था, स्टार्ट करके देखी थी, थोड़ी चलाई थी।
हम्म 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 हम्म।
उसके बाद मैंने हाँ नहीं बोली थी।
हाँ।
मैंने लैंडमार्क जीप को फ़ोन किया था, मैंने कहा था ये नंबर है, इसकी सर्विस लास्ट कब हुई है।
हाँ। अच्छा।
उन्होंने बताया कि दो हज़ार अठारह दिसंबर में सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को हुई है और तब इसकी सर्विस चौबीस पे हुई थी।
अच्छा।
और जब मैंने गाड़ी देखी थी तो ये मतलब मिट्टी से भरी हुई थी, तो लग ही रहा था कि बहुत टाइम से खड़ी हुई है।
अच्छा।
तो मतलब मैंने एज्यूम किया कि जेन्युइन ही हो गई है, बाकी चला चलू के मेरे को ऐसा नहीं लग रहा था कि कोई बड़ी ज़्यादा चली हुई है या
हम्म।
कौन किलोमीटर बैक करता है इस गाड़ी के, हैं? <laughs> जो इतना मिट्टी मिट्टी में पड़ी हुई है।
सर <laughs> सही में एक्चुअली मैंने जब देखी थी मुझे लगा कि शायद इसको कोई चला ही नहीं रहा है।
आज की तारीख में सेकंड हैंड कार लेना बहुत ही मुश्किल हो गया, क्योंकि जेन्युइन कार मिलना जो है बहुत अ, मतलब ना के बराबर। आप डीलर से कार लेते हो तो किलोमीटर बैक रहेंगे ही रहेंगे। अभी एक दो बंदे के फ़ोन भी आए थे मेरे पास कि काफ़ी फ्रॉड हो चुका है उनके साथ, गाड़ी तीसरे दिन खड़ी हो गई है, बाद में सर्विस सेंटर में जाके पता चल रहा है कि गाड़ी दो गुना ज़्यादा चली हुई है। तो इन चीज़ों का आपने ध्यान रखना पड़ेगा और अ, ये ही ध्यान इन्होंने गाड़ी खरीदते वक्त रखा था और इनको एक अच्छी खासी डील यहाँ पर मिली है।
बीच में एक दो केसेस ऐसे भी आए थे कि कोई गाड़ी मांग करके लेके गया, उसने किसी और को बेच दी गाड़ी, और उस बंदे ने जो ऑनलाइन पोर्टल जो होते हैं ना आजकल के जो चले हुए हैं बारह इंटू टू वगैरह जो भी है, वहाँ पर गाड़ी बेच दी, ठीक है।
अब वो उन्होंने किसी आगे ग्राहक को बेच दी और वो जो दूसरा बंदा वहां पर पहुंचा कि ये गाड़ी तो मेरी है, बोले ये गाड़ी तो हमें बेच चुका है ये बंदा, मैंने तो कार्ड मतलब वहां से लिए।
अच्छा। अच्छा।
<laughs> तो ऐसे ऐसे केसेस भी जो है वो आ गए हैं।
इनफैक्ट मैं भी एक बात बताना चाहता हूँ कि आ, मैं एक्चुअली used car बहुत टाइम से देख रहा था, क्योंकि मेरी जो टियागो थी वो पड़ रही थी छोटी, तो मतलब मुझे अंदर से फील होती थी यार अब बड़ी कार चाहिए, अब जितना मैं निचोड़ सकता था टियागो को निचोड़ लिया।
हम्म।
हम्म।
तो उस समय मैंने दिसंबर में भी एक्चुअली एक सियाज पसंद करी थी और मैं डीलर को दस हज़ार दे भी आया था, बट ना तो वो मुझे सियाज मिली ना मेरे को वो दस हज़ार वापस मिले।
अच्छा। अच्छा।
और मैंने बस वो मैंने भी इतना फॉलोअप नहीं करा, मैंने कहा कि चलो अगर आपने पैसे नहीं देने तो मेरी कार का इंश्योरेंस ही कर दो, उन्होंने कुछ भी नहीं किया।
अच्छा, ऐसे
अच्छा।
तो खैर फिर मैंने सोचा कि एक ही बारी में ना तसल्ली करके सारा कुछ बैकग्राउंड वगैरह चेक करके ही मैं गाड़ी लूँगा, वरना नहीं लूँगा।
तो टियागो आपने कितनी चलाई थी?
सर एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर कि टाटा के पास उसकी सिर्फ सर्विस ही हुई है, जितने जितने भी उसके जैसे डैशबोर्ड में रैटलिंग आती है या सस्पेंशन का काम है या टायरों का काम है, वो सारा मैंने बाहर से ही करवाया उसका।
हम्म। अच्छा, डैशबोर्ड में रैटलिंग वाला काम आपने कहाँ पर करवाया? क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स हैं हमारे जो परेशान रहते हैं ये रैटलिंग से, तो कहाँ पर करवाया और वो रेक्टिफाई कर दिया उन्होंने?
जी सर रेक्टिफाई तो मैंने करवाया तो ये रोहिणी साइड में ही था।
अच्छा।
एक्चुअली नाहरपुर एक जगह है, इतनी रिलायबल जगह नहीं है, बट वहाँ पे भी एक मैकेनिक ने थोड़ा डैशबोर्ड खोल के थोड़े कागज़ वागज डाल के थोड़ा उसने ना डैम्पिंग करी थी। तो डैम्पिंग करने के बाद मतलब आवाज़ पूरी तो नहीं गई थी पर काफ़ी हद तक कम हो गई थी।
तो वैसे गाड़ी दिखने में तो बहुत ही खूबसूरत है, चला के देखते हैं। थोड़ी सी मैंने आगे पीछे करी तो अच्छा फील आ रहा था गाड़ी के अंदर, मजबूत गाड़ी है ये काफ़ी। और हाईवे में कैसा परफॉर्मेंस है, मज़ा आ रहा है इसको टियागो के कंपैरिजन में कैसी लग रही है आपको ये गाड़ी?
सर टियागो के कंपैरिजन तो अच्छी है, ninety two B H P का इंजन है इसमें, और हाईवे में तो मतलब मेरे को पता नहीं पड़ता, मैं सौ कब टच कर जाता हूँ।
अच्छा।
माइलेज तो टियागो की बढ़िया होगी यार इससे,
सर इसकी भी माइलेज बुरी नहीं है।
हम्म।
मैं जैसे इसमें डीकार्बोनाइजेशन भी करवाई थी सर्विस करवाने के बाद डी कैब पोचनपुर से, और मैं एडिटिव्स भी डाल रहा हूँ, तो मतलब अगर मैं इसको साठ सत्तर पे चलाता हूँ तो मुझे ये ट्वेंटी प्लस की एवरेज तो दे रही है।
हम्म। अच्छा, ये सारी चीज़ें करवा के, जैसे आप कह रहे हैं कि डीकार्बोनाइजेशन और एडिटिव्स वगैरह जो आप यूज़ कर रहे हैं, इनसे कुछ फ़र्क पड़ता है? आपने महसूस किया है क्या?
सर मैंने महसूस किया है मैंने महसूस किया है कि गाड़ी में स्मूथनेस ज़्यादा आई है, इंजन काफ़ी स्मूथ है उससे।
अच्छा। हम्म। ओके।
बाकी लॉन्ग टाइम तो मैं नहीं बता सकता, पर मैं यूज़ तो करूँगा, एडिटिव्स तो डालूँगा, क्यों मन की संतुष्टि।
मन की संतुष्टि।
हाँ जी।
चलो दोस्तों एक बार चला करके देखते हैं। अ, हमने पहले भी काफ़ी चलाई है, लेकिन फिर भी ये जो गाड़ी है एक बार चलाना बनता है हम लोगों का।
तो चलाते हैं इस गाड़ी को। क्रूज़ कंट्रोल भी है इस गाड़ी में, थोड़ा सा आवाज़ कम कर लेते हैं। और गियर काफ़ी स्मूथ लगते हैं इसके, और गाड़ी के अंदर बैठने में अच्छी फील आती है। ऐसा भी हो सकता है इन्होंने गाड़ी चमका के रख रखी है, तो हो सकता है थोड़ा सा थोड़ा सा इस क्लच से ना यूज टू होना पड़ेगा, क्योंकि ट्रैवल बहुत लंबा है और काम ही लास्ट में कर रहा है,
तेरे को क्या दिक्कत है, तेरे पैर घने ही लंबे हैं एक्स्ट्रा।
तो ऐसे करने पड़ रहे हैं ना, यूं आ रहे हैं देख, ऐसे बाहर निकल रहे हैं। दिखने में भारी भरकम लगने वाली ये गाड़ी, अगर चलाते हो आप इसे तो काफ़ी स्मूथ लगती है।
पूरा फील इसमें पुंटो वाला आ रहा है फ़िलहाल। सेम इंजन है, वही गाड़ी है, पीछे से खींच रखी है तो आएगा ही। और मुझे जहाँ तक ये लगता है, अभी तो मैं छोटी मोटी सड़कों में चला रहा हूँ, सर से पूछते हैं कि आपने पुंटो चलाई है क्या,
बहुत पहले सर।
तो मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि ये पुंटो से थोड़ा सा ज़्यादा स्टेबल है। आपने कभी फील किया ऐसा?
सर एक्चुअली पुंटो तो मुझे याद नहीं है कि वो चलने में मतलब कैसी थी, बट हाँ ये स्टेबल तो बहुत है।
मुझे ये गाड़ी पीछे से वास्तव में बहुत बढ़िया लगती है। कई लोगों को नहीं लगती, लेकिन मेरे को बड़ा मस्त लगती है पीछे।
वो कौन है वो लोग, कौन है वो लोग
जिनको अच्छी लगती है।
जिनको नहीं लगती है?
नहीं लगती।
अच्छा,
थोड़ा सा टर्बो लैग आपको मिलेगा यहाँ पर, लेकिन जब बाईस सौ तेईस सौ आर पी एम से ऊपर जाती है उतना ज़्यादा बूस्ट नहीं आता है, लेकिन फिर भी एक लीनियर पावर डिलीवरी मिलती है आपको, थोड़ा सा मिलता है बूस्ट। ऐसा नहीं कि और गाड़ियों की तरह बिल्कुल आप सीट से चिपक जाते हैं।
इसका भी मेरे ख्याल हेक्सा वाला ही हाल है, अपने ही बोझ से दबी जा रही है गाड़ी, ये वाली चीज़ है। नहीं तो इंजन तो वही है जो स्विफ्ट वगैरह में भी आता था, इनमें भी, लेकिन वहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा पेपी लगता था आपको।
इसमें at least hundred B H P तो होना चाहिए था जिस हिसाब की ये गाड़ी है ना।
हम्म।
फिर भी एक बार आप स्पीड गेन कर लेते हैं, हाईवे पे आप चलाएंगे तो ये चीज़ें आपको महसूस नहीं होगी। इसमें सीधा साधा आप लगा के चलो एस क्रॉस वाला हिसाब किताब है, जैसे एस क्रॉस का डीजल इंजन आ, आता था, बट अच्छी खासी स्टेबल गाड़ी के बिहेवियर से ही पता चल जाता है कि वो गाड़ी स्टेबल है या फिर नहीं है। इतनी तेज़ स्पीड में हम चला नहीं रहे हैं फिर भी
यार चलाइए तेज स्पीड पे सर।
आप चलान भुगतने को तैयार है तो हम चला लेते हैं।
तो मुझे अच्छा ओके।
<laughs> स्टीयरिंग स्लो स्पीड में उतना ज़्यादा लाइट नहीं है। ये एक नेचर होता है उन गाड़ियों का जो वैसे आजकल थोड़ा सा नकली बना करने लग गए हैं। स्लो स्पीड में हल्का करने के चक्कर में वो जो कहते हैं ना स्टेबिलिटी वाली चीज़, उसमें थोड़ा सा छेड़छाड़ कर दी है मैन्युफैक्चरर ने, लेकिन यहाँ पर इसमें वो चीज़ आपको दिखाई देगी। फर्स्ट गियर का रेशियो आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा मतलब
हाँ
कम है।
अजीब सा कर रखा है?
सर, ये अजीब सा कर रखा है एक्चुअली।
मतलब
मेरी जो वाइफ है ना, वो भी जब फर्स्ट टाइम में बैठी थी वो गई थी, इसमें झटके बड़े लग रहे हैं। तो मुझे लगा शायद कोई हो सकता है क्लच का काम हो, बट I think इसका जो क्लच है वो लंबा बहुत है, तो इसलिए मतलब यूज़ टू होने में टाइम लगता है।
हम्म हम्म फर्स्ट गियर में ऐसा लगता है कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है गाड़ी के अंदर। सस्पेंशन भी स्टिफ नहीं है, मतलब सॉफ्ट है सस्पेंशन।
सेकंड हैंड के ये स्वाद है यार, आपको इतने में क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, स्टीयरिंग के ऊपर सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं।
स्टीयरिंग में कंट्रोल्स मिल जाते हैं, बारिश आती है तो वाइपर भी चल जाते हैं। <laughs> ऑटो वाइपर भी है, ऑटो हेडलैम्प भी है।
अच्छा, ऑटो वाइपर भी है।
जब मैं इसको टनल में या अंडरपास में लेके जाता हूँ तो हेडलैम्प जल जाते हैं, रात को अपने आप जल जाते हैं।
आलसी बना रही है लोगों को ऐसे।
बस ये बात तो है। <laughs>
थोड़ा सा नॉइज़ आती है केबिन के अंदर। हम्म मज़ा है इसमें। रिलायबल चेंज करेंगे हम। वैसे जो इन्होंने ये इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा रखा है उसका फिट और फिनिश काफ़ी ज़बरदस्त है, देख सकते हो आप। ये ऐसा लग रहा है कि फैक्ट्री फिटेड है। काफ़ी मशक्क़त से ढूंढा आपने।
हाँ सर, ये बहुत मुश्किल से मुझे मिला और जिसने लगाया उसने भी चार पाँच घंटे इसको लगाने लगाने में ही लगाए, क्योंकि फिएट के म्यूज़िक सिस्टम कुछ ऐसे हैं कि इसको कोई एसेसरी वाला छेड़ता नहीं है।
अच्छा अच्छा।
उनको भी पता है कि बहुत सारे सेंसरों का इसमें काम करना पड़ेगा, उनका टाइम बहुत लगेगा।
हम्म कितना खर्चा आया इसमें आपका?
सर ये यूनिट यूनिट ही मेरे को छब्बीस हज़ार का पड़ा, बाकी फिटिंग के चार्जेस उसने अलग लिए।
अच्छा,
और ये हाइपरसोनिक है।
कौन सा ब्रांड है ये? अच्छा चलो।
तो मैंने उनको पहले कहा कि देखो यार, अगर तुम्हारे पास कोई फ्रेम मिल जाए जिसमें सिंगल डी नहीं लग जाए, कहते हैं इसके फ्रेम ही नहीं मिलते।
अच्छा अच्छा।
तो इसमें ये है कि ये जो स्टीरियो है, ये जो एंटीना है सपोर्ट नहीं करता, तो आप शीशे पे देखेंगे छोटा सा एंटीना और लगा हुआ है आगे विंडस्क्रीन पे, तो ये अलग से एंटीना इस इसमें फिट हुआ है।
हाँ ये जो है
ये
ये कोई प्लास्टिक आवाज़
इस गाड़ी में चूचा की आवाज़ें तो आती हैं यार थोड़ी बहुत, चाहे वो आ, सीट वगैरह आपने कवर लगवा रखे हो उनकी वजह से या कोई प्लास्टिक। अच्छा, पहले गियर में आपको थोड़ी सी वाइब्रेशन आपको हल्का सा स्टीयरिंग के ऊपर फील ज़रूर होती है थोड़ा सा ना।
सॉफ्ट टच मिलता है आपको यहाँ पर डैशबोर्ड में। ये जो भी बीच कलर का आपको देख दिख रहा है ये सारा सॉफ्ट है। और छोटा सा यहाँ पर जो है हैंड रेस्ट दिया हुआ है।
ये हैंडरेस्ट थोड़ा सा फैंसी है, इसमें दो कप होल्डर भी हैं, अंदर चले जाते हैं।
हम्म हम्म ये सही है। इसमें जो है झगड़ा करने की गुंजाइश ही नहीं है।
आ, मैं ये सोच रहा था कि ये गाड़ी बिक क्यों नहीं बिकी क्यों नहीं उस उस टाइम पे इतनी ज़्यादा। तो इसका गाड़ी बहुत सॉलिड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उतना ना लोग जब चलाते होंगे इसको चलाते होंगे, साथ में डिज़ायर वगैरह को भी चला करके देखते होंगे, ठीक है, तो उनको वो थोड़ी सी क्विक लगती होगी, ज़्यादा रिस्पॉन्सिव जो है ना उसमें इंजन लगता है, इसके अंदर वो सारी चीज़ नहीं लगेगी आपको, इस वजह से ये इतनी ज़्यादा नहीं बिकी।
सुनने में ये आता है कि जो नाइन्टी बी एच पी वाला इंजन है उससे क्विक जो है सेवेंटी फाइव वाला था, ऐसा है क्या? आपने कभी नोटिस किया?
सर मैंने रिट्स चलाई थी जो seventy five B H P थी, बट इसमें टॉर्क तो ज़्यादा है, उसमें वन नाइन्टी एन एम का टॉर्क था।
हम्म हम्म
वो गाड़ी भी हल्की थी, वो क्विक थी, और
ना ना पुंटो के जो ओनर हैं उनका भी यही कहना है, जो पुंटो में भी नाइन्टी बी एच पी आता था ना, वो थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव कम लगता था, लेकिन उसका टॉप एंड बड़ा ज़बरदस्त था।
अच्छा, हाँ, टॉप एंड तो हाँ।
हाँ, लेकिन इसका जो है मतलब seventy five B H P वाले का वो थोड़ा सा अच्छा था।
हम्म।
जैसे ही दो हज़ार आर पी एम क्रॉस करते हो आपको कैबिन नॉइस थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ जाएगी, मतलब कि आपको फील होनी स्टार्ट हो जाएगी, उतनी कैबिन नॉइस है इसमें। ये कभी टकराने पे आवाज़ नहीं आई आपको कभी भी? कभी ब्रेक कर कुदाया हो आपने तो?
आती है आवाज़। अ, जैसे अभी हम वहाँ से निकाल रहे थे तो काफ़ी ज़्यादा हम्प था, तो आवाज़ तो आई थी उस समय ठक।
तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। ऑलमोस्ट सेम वही सारी चीज़ें मैं भी फील कर रहा हूँ जो कि रवि ने आपको बताई दी, तो बार बार उन्हीं चीज़ों को रिपीट क्या करना। ठीक है, चलाने में स्टेबल है गाड़ी, उतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिव आपको इंजन नहीं मिलेगी, लेकिन पॉइंट ए टू बी तक पहुंचने के लिए काफ़ी अच्छी है। फीचर लोडेड गाड़ी है, आपको सेफ मिलेगी गाड़ी। हाईवे के ऊपर आपको अच्छी स्पीड भी, अच्छी स्पीड से आप इसको क्रूज कर सकते हैं, लगभग वन ट्वेंटी के आसपास भी काफ़ी स्टेबल रहने वाली है ये गाड़ी।
तो जिस पर्पज़ से ये गाड़ी ली गई थी उसको फुलफ़िल कर रही है। डील अच्छी मिली थी, मात्र छत्तीस हज़ार किलोमीटर चली हुई गाड़ी थी, डेढ़ दो लाख किलोमीटर तक आसानी से ये चल जाएगी अगर इसको ठीक से मेंटेन करा जाए और ठीक से चलाया जाए तो। तो चार साल के बाद भाई साहब जो है गाड़ी चेंज कर देते हैं। अब मुझे लगता है कि इसको भी आप चार साल चलाने ही वाले हैं।
हाँ सर। <laughs> उससे पहले बस ब्रेक डाउन ना हो गया।
वैसे ब्रेक डाउन तो नहीं होगी क्योंकि रिलायबल इंजन है इसमें फिएट का। काफ़ी लोगों ने काफ़ी कमा लिया इस इंजन से, अभी भी कमा रहे हैं।
हम्म,
ठीक है, तो अपनी गाड़ियों में तो कम से कम अच्छा इंजन देंगे ही वो, मतलब थोड़ा सा दो बार चेक करके उसको। तो यही था आज की वीडियो में, थोड़ा सा हम आपको दिखाना चाह रहे थे कि इस टाइप की डील मिलेगी तो आप ले सकते हैं, और कुछ जो है बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, जो जो बातें हमने आपके साथ डिस्कस करी थी।
इस गाड़ी की जो प्लास्टिक क्वालिटी है, दरवाज़ों का हैवीपना है, वो काफ़ी आपको मज़ेदार लगने वाला है। देख रहे हो, फील फील आती है इस गाड़ी में। तो तलाश कर लिया करो भाई, अगर कोई नई गाड़ी भी लेने जा रहे हो तो इस टाइप की गाड़ियाँ आपको मिल जाती हैं, पैसे भी बच जाएंगे, बढ़िया चीज़ें।
ठीक है, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। और आप भी अपनी गाड़ी का ओनरशिप Experience शेयर करना चाहते हैं तो नीचे जो ईमेल आईडी है उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। आपकी तरफ आना होगा तो हम आपसे मिलने की ज़रूर कोशिश करेंगे।
और सीट बेल्ट और हेलमेट मत भूलना लगाना, ठीक है, अगर आप बाइक या गाड़ी चलाते हैं तो। जय हिंद, जय भारत।
जय Bharat.
Bharat माता की जय और thank you very much.
No problem sir, welcome.